हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे dahitara, जो कि एक स्वीट डिश है और बहुत ही टेस्टी है। तो आज हम वो बनाएंगे, पर उससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe ज़रूर करिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी। उसके लिए मैंने पाँच चाय के कप भर के शुगर ली है, यानी कि चीनी ली है। और इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी का मेज़रमेंट पाँच कप के लिए है ढाई ग्लास पानी। तो पानी ऐड कर लिया ढाई ग्लास। पानी ऐड करने के बाद हमें दस मिनट तक पकाना है हाई फ्लेम को। और दस मिनट के बाद जब उसमें उबाल आने लगेगा उसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं, इसमें उबाल आ चुका है और अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए और पकाएंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम स्टोव को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। हम dahitara का डो रेडी कर लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए ढाई कप मैदा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून दही। दही खट्टा होना चाहिए। दही के बाद अब हम एक नींबू का रस ऐड करेंगे, क्योंकि dahitara थोड़ा सा खट्टा हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है इसलिए। और हाँ, एक बात और, अभी जो हमने चाशनी बनाई है आप उसमें केसर भी ऐड कर सकते हैं और इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने केसर ऐड नहीं किया है, मैं सिर्फ इलायची पाउडर ही ऐड करूँगी। अब इसमें जाएगा वन फोर्थ कप ऑयल, ठंडा ऑयल, गर्म नहीं है। Next is one teaspoon orange food colour. अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पानी ऐड करके डो बना लेंगे। आप पानी की जगह मिल्क भी, दूध भी यूज़ कर सकते हो, पर मैंने आज सिर्फ यहाँ पे पानी ही यूज़ किया है। और अभी हम जैसे रोटी का आटा गूंदते हैं वैसे ही बिल्कुल करना है। बस यहाँ पे डिफ बस एक छोटा सा डिफरेंस ये है कि जब हम रोटी का आटा बनाते हैं तो वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, पर ये डो जो हम बना रहे हैं वो थोड़ा सा हार्ड होगा। तो अब ये हमारा डो हो चुका है एकदम रेडी और अब हम इसे बेलना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा मैदा और फिर जैसे रोटी बेलते हैं वैसे ही बेलना है, पर रोटी से ज़्यादा थिक होगा, पर उतना भी थिक नहीं होगा, वो मैं आपको दिखा दूँगी।
तो रोटी हमारी बन गई है और जो थिकनेस होनी चाहिए वो ये होती है। और अब हम क्या करेंगे कि ये एक कैप लेंगे या फिर आपके पास कुकी कटर हो तो वो आप ले सकते हो और ऐसे छोटे-छोटे राउंड में कट कर लेंगे। आप चाहे तो इससे थोड़ा बड़ा भी ले सकते हो, पर इसे छोटा मत लेना। एक्सेस डो को हम रिमूव कर देंगे और ये जो छोटी-छोटी पूरियाँ हैं अब इसे हम डीप फ्राई कर देंगे। वैसे वीडियो में आपको काफ़ी कम दिखा रही हूँ, पर जितना हमने डो बनाया था उन सारे डो की मैंने पूरियाँ बना ली है और इन पूरी को हम तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपको आज जितनी पूरियाँ खानी है आप उस हिसाब से आज फ्रेश चाशनी बनाएं और बाकी की स्टोर कर लें और कल जितनी खानी है उतनी कल चाशनी बनाएं। इससे होता क्या है कि पूरी हमारी क्रिस्पी रहती है। अगर सारी चाशनी आज बना के सारी पूरियाँ उसमें आज ही डिप कर देंगे तो वो क्रिस्पी नहीं रहेगी और वो मज़ा नहीं आएगा। इसलिए अगर आप खाने के एक दो घंटे पहले ही चाशनी में डिप करते हैं तो it will turn out much much better. तो अगर आप पॉसिबल है तो आप वैसे ही करें, वरना आप सुबह में डिप करके शाम को खाएंगे तो वो भी चलेगा। तो ऐसे ही सारी पूरियाँ हमने तल ली हैं। एक डो, जितना डो हमने बनाया था उतने सारे डो की कितनी पूरियाँ बनाई हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इतनी सारी पूरियाँ बनी हैं जिसमें से आज मुझे चाहिए उतनी ही मैं आज चाशनी में डिप करूँगी और बाकी को एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर दूँगी। तो आज मैंने इतनी sugar syrup बनाई है जिसका मेज़रमेंट मैंने आपको पहले ही बता दिया था और अब इतनी पूरियाँ मैंने इसमें डिप कर दी हैं और अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा dahitraa बिल्कुल भी रेडी है खाने के लिए और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड subscribe करना मत भूलना। Thanks for watching.